दोस्तों, अगर आप भी the great Sachin Tendulkar को महान खिलाड़ी मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अपनी टीम अफगानिस्तान को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जीत दिलाने के बाद खतरनाक स्पिनर गेंदबाज राशिद खान ने जब महान सचिन तेंदुलकर के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लिया तो वो खूबसूरत लम्हा देखकर तो हर कोई दंग रह गया। यहां तक कि कई बड़े बड़े भारतीय खिलाड़ियों के भी होश उड़ गए थे। उसके बाद सचिन ने जो किया वो तो देखने लायक था। तो आखिर क्यों राशिद खान ने अपनी जीत का पूरा श्रेय क्रिकेट के भगवान चरणों में रख दिया? क्या था वो लम्हा जिसे देखकर आप भी उन्हें सलाम करने लग जाएंगे? उसका पूरा वीडियो तो हम आपको दिखाएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है कि सचिन तेंदुलकर और महेंद्र सिंह धोनी में कौन सबसे महान खिलाड़ी है? नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, टॉप एट में सबसे जबरदस्त मुकाबला ऑस्ट्रेलिया और अफगानिस्तान के बीच खेला गया। यह मुकाबला दोनों टीमों के लिए जीतना बेहद ही मुश्किल था और महत्वपूर्ण भी, क्योंकि सेमीफाइनल में जगह बनाने के लिए पॉइंट्स टेबल में टॉप टू में होना बहुत जरूरी था। मुकाबला शुरू हुआ तो ऑस्ट्रेलिया के कप्तान ने टॉस जीता और पहले अफगानिस्तान को बल्लेबाजी करने के लिए आमंत्रित किया और खुद गेंदबाजी करने का फैसला किया। ऑस्ट्रेलिया की खतरनाक गेंदबाजी के आगे अफगानिस्तान के एक भी बल्लेबाज मैदान पर टिक नहीं पा रहे थे। Pat Cummins ने खतरनाक गेंदबाजी कर हैट्रिक विकेट लेकर अफगानिस्तान टीम की कमर तोड़ दी, लेकिन अफगानिस्तान की टीम ने बीस ओवर में छह विकेट खोकर ऑस्ट्रेलिया के सामने एक सौ अड़तालीस रनों का लक्ष्य खड़ा कर दिया। टीम की तरफ से सबसे अधिक रन rahmanullahgurbaz ने साठ रनों की पारी खेली। इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी ऑस्ट्रेलियाई टीम की शुरुआत बेहद खराब हुई। अफगानिस्तान की घातक गेंदबाजी के आगे एक भी बल्लेबाज मैदान पर टिक नहीं सके। गुलबदिन नाइट ने और नवीन उल हक ने मिलकर ऑस्ट्रेलिया टीम की कमर तोड़ दी। एक के बाद एक सभी बल्लेबाजों को पवेलियन का रास्ता दिखाकर अफगानिस्तान की टीम इस मुकाबले को इक्कीस रनों से अपने नाम कर गई। ऑस्ट्रेलिया की टीम ने उन्नीस दशमलव दो ओवर में केवल एक सौ सत्ताईस रन बनाए और पूरी टीम ऑल आउट हो गई। इसी के साथ अफगानिस्तान की टीम ने बड़ा उलटफेर कर ऐतिहासिक जीत ऑस्ट्रेलिया के सामने दर्ज कर ली। अफगानिस्तान की जीत देखकर पूरा स्टेडियम खुशी से झूम उठा। हर तरफ खिलाड़ियों की तारीफ होने लगी। अफगानिस्तान के खेमे में भी जश्न का माहौल छा गया। आपको बता दें, यह मुकाबला देखने के लिए क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर भी स्टेडियम में मौजूद थे। जैसे ही अफगानिस्तान की टीम ने इस मुकाबले को जीता, सचिन तुरंत मैदान में सभी खिलाड़ियों से मिलने के लिए पहुंच गए। लेकिन इस दरमियान एक ऐसा वाकया हो गया जिससे तो हर किसी का दिल ही नहीं बल्कि हर भारतीय के दिल में अफगानिस्तान खिलाड़ियों के लिए इज्जत दो नहीं दस नहीं बल्कि सौ गुना बढ़ गई। जी हां दोस्तों, जैसे ही सचिन तेंदुलकर अफगानिस्तान खिलाड़ियों से मिलने पहुंचे, उसी दरमियान अफगानिस्तान के सबसे खतरनाक स्पिनर गेंदबाज राशिद खान ने उनका स्वागत उनके पैर छूकर भारतीय अंदाज में किया। ये देखकर तो खुद सचिन तेंदुलकर से लेकर वहां मौजूद हर कोई हैरान था कि आखिर ये क्या कर रहे हैं। उन्होंने न केवल सचिन तेंदुलकर के पैर छुए बल्कि हाथ जोड़कर उनका स्वागत किया। यहां तक कि सचिन तेंदुलकर भी ये देखकर खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। उनकी पीठ थपथपाते हुए सचिन ने उन्हें उठाया और उन्हें सीने से लगाकर उन्हें खूब खूब बधाई दे डाली। उनकी जमकर तारीफों के सचिन तेंदुलकर ने कसीदे पढ़ डाले।
यहां तक कि राशिद खान की इस हरकत पर तो वहां मौजूद हर कोई दिल से तालियां बजाने पर मजबूर हो गया। सभी उन्हें सलाम करने लगे। आखिर हो भी क्यों ना, एक अफगानिस्तानी होते हुए भी उन्होंने भारत के नहीं बल्कि दुनिया के सबसे महान खिलाड़ी के सम्मान में जो कर दिखाया वो तो काबिल तारीफ था। उन्होंने भारतीय न होते हुए भी भारतीय परंपरा का अनूठा उदाहरण पेश किया जो अपने आप में देखने लायक था। तभी तो इस खिलाड़ी की इतनी तारीफ हो रही है और ये लम्हा इस वक्त सोशल मीडिया की गलियों में आग लगा रहा है। तो दोस्तों, राशिद खान के इस महानता पर आपकी क्या राय है? आप उन्हें दस में से कितने अंक देना चाहेंगे? अपनी राय नीचे कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे खेल जगत से जुड़ी नई नई खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
दोस्तों, टॉप एट में बांग्लादेश और अफगानिस्तान के खिलाफ ऐतिहासिक जीत दर्ज करने के बाद भी टीम के हेड कोच राहुल द्रविड़ ने गुस्से में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मुकाबले से पहले टीम इंडिया की बदल के रख दी पूरी प्लेइंग इलेवन। कोहली समेत तीन दिग्गज खिलाड़ियों को भारत का रास्ता दिखा दिया। ऐसे खूंखार खिलाड़ियों को मौका दिया जिसे देखकर ऑस्ट्रेलिया की टीम अभी से थर थर कांपना शुरू कर दी है। तो आखिर राहुल द्रविड़ ने विराट के साथ किसे किया टीम से बाहर, किसे अब देने वाले हैं द्रविड़ ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जलवा दिखाने का मौका। अब कैसी नजर आ रही है द्रविड़ के द्वारा बनाई गई नई टीम, ये तो हम आपको जरूर बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, Rohit Sharma इस बार भारतीय टीम को ट्रॉफी दिला पाएंगे या नहीं? हमें अपने जवाब कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, टीम इंडिया ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस की शुरुआत धमाकेदार तरीके से की है। अपने लीग मैच के सभी मुकाबले में भारतीय टीम ने ऐतिहासिक जीत दर्ज की। सभी खिलाड़ी शानदार फॉर्म में नजर आए, हर किसी ने अपना योगदान दिया और भारतीय टीम को सुपर एट में पहुंचाया। टीम इंडिया का प्रदर्शन अब तक शानदार रहा है, लेकिन भारतीय टीम ने इस प्रदर्शन को जारी रखा। पहले अफगानिस्तान को अड़तालीस रनों से धोया और ऐतिहासिक जीत दर्ज की, और फिर बांग्लादेश के खिलाफ सभी खिलाड़ियों ने मैदान में तांडव मचाकर टीम इंडिया को पचास रनों से जीत दिलाई। यानी कि टीम इंडिया का सेमीफाइनल में पहुंचना लगभग तय हो चुका है। लेकिन उससे पहले भारतीय टीम की एक सबसे बड़ी चुनौती होने वाली है, वो कोई और नहीं बल्कि इस बार वनडे विश्व कप के विजेता चैंपियन टीम ऑस्ट्रेलिया है। इसी ने हमें हमारी धरती पर हराकर वर्ल्ड कप की चैंपियन बनी थी, लेकिन अब हमारे पास इन्हें हराने का सुनहरा मौका है। ये मुकाबला चौबीस जून को खेला जाएगा। दोनों टीमें बेहद खतरनाक हैं। टीम में एक से बढ़कर एक खिलाड़ी भरे हुए हैं। हर किसी की निगाहें इन दोनों पर टिकी हुई हैं। हर कोई इस मैच के लिए बेसब्री से इंतजार कर रहा है। ये एक हाई वोल्टेज मुकाबला देखने को मिल सकता है।
यानी कि दोनों टीमों के लिए ये मुकाबला करो या मरो का होने वाला है। लेकिन वहीं गुस्से में आकर राहुल द्रविड़ ने मैच से पहले पूरी प्लेइंग इलेवन को बदल के रख दिया। टीम में ऐसे ऐसे बदलाव किए हैं जिसे देखकर तो हर किसी के होश उड़ गए हैं। आपको बता दें, उन्होंने किंग कोहली के साथ साथ Ravindra Jadeja को टीम से बाहर का रास्ता दिखाकर हर किसी को हैरान कर दिया है और एक ऐसी प्लेइंग इलेवन तैयार की है जिसे देखकर तो ऑस्ट्रेलिया की टीम अभी से थर थर कांपना शुरू कर दी है। तो चलिए हम आपको वो प्लेइंग इलेवन दिखाते हैं। टीम के हेड कोच राहुल द्रविड़ ने ओपनिंग करने की जिम्मेदारी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच में कप्तान Rohit Sharma और Yashasvi Jaiswal के कंधों पर रखी है। वहीं राहुल द्रविड़ ने Virat Kohli को टीम से बाहर का रास्ता दिखा दिया है। कोहली लगातार मैचों में फ्लॉप हो रहे हैं, वो गोल्डन डक पर आउट हो गए, जिसके कारण गुस्से में आकर द्रविड़ ने उन्हें टीम से बाहर का रास्ता दिखाकर जायसवाल पर पूरा भरोसा जताया है और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टीम में शामिल कर लिया है। द्रविड़ ने नंबर तीन पर बल्लेबाजी करने के लिए विकेटकीपर बल्लेबाज Rishabh Pant को एक बार फिर मौका दिया है। Rishabh Pant ने हर मैच में शानदार प्रदर्शन दिखाया है। आयरलैंड, पाकिस्तान या फिर अमेरिका, हर टीम के लिए इन्होंने रन बनाए हैं, इसलिए द्रविड़ इन पर सबसे अधिक भरोसा जताए हैं और इन्हें ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी टीम में शामिल किया है। राहुल द्रविड़ ने नंबर चार पर एक बार फिर बल्लेबाजी करने के लिए Suryakumar Yadav को टीम में रखा है। इन्होंने अमेरिका के खिलाफ अकेले दम पर अर्धशतक लगाकर टीम को जीत दिलाई थी, इसीलिए एक बार फिर द्रविड़ ने सबसे अधिक भरोसा Suryakumar Yadav पर जताया है और इन्हें ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टीम में रखा हुआ है। वहीं नंबर पांच पर बल्लेबाजी करने के लिए द्रविड़ ने एक बार फिर से सबसे अधिक भरोसा जताते हुए Shivam Dube को मौका दिया है। अभी तक इन्होंने कुछ खास प्रदर्शन नहीं दिखाया, लेकिन अमेरिका और बांग्लादेश के खिलाफ Hardik Pandya के साथ मिलकर टीम को संभाला था, इसलिए ये ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलते नजर आ सकते हैं। नंबर छह पर बल्लेबाजी करने के लिए द्रविड़ ने अपने सबसे फेवरेट खिलाड़ी Hardik Pandya को टीम में रखा है। अभी तक Hardik Pandya का प्रदर्शन वर्ल्ड कप में बेहद शानदार रहा है। बांग्लादेश के खिलाफ अकेले रन बनाए, इसलिए ये ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ भी खेलते नजर आएंगे। वहीं द्रविड़ ने सबसे बड़ा बदलाव स्पिन डिपार्टमेंट में किया है। Ravindra Jadeja को टीम से बाहर का रास्ता दिखाकर उन्होंने एक खूंखार बल्लेबाज को टीम में मौका दिया है और वो रिंकू सिंह है। जडेजा की जगह रिंकू सिंह मैदान पर तहलका मचाते नजर आएंगे, यानी कि एक स्पिनर के साथ भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैदान पर उतरेगी और वो भूमिका निभाएंगे Axar Patel. अगर वहीं हम तेज गेंदबाजी डिपार्टमेंट की बात करें तो राहुल द्रविड़ ने कोई बदलाव नहीं किया है। Mohammed Siraj, Jasprit Bumrah और Arshdeep Singh को टीम में रखा हुआ है। ये तीनों गेंदबाज भारतीय टीम को किसी भी परिस्थिति में मैच जिता सकते हैं।